हाय फ्रेंड्स, ये वीडियो देखने के बाद अगर आपने Scaffolding बनाना नहीं सीख पाया तो चैनल को डिसलाइक मारकर छोड़ दीजिएगा। इस वीडियो के माध्यम से हम Scaffolding के बारे में बहुत ही डीपली नॉलेज देने वाले हैं और आप इस वीडियो को देखकर ही आप Scaffolding को अपने माइंड में सेट कर लेंगे कि कैसे कैसे एक Scaffolding का निर्माण होता है, क्या-क्या देखना होता है, क्या-क्या क्राइटेरिया होता है, क्या-क्या स्टेप्स होते हैं, एक-एक चीज को हम कवर करने वाले हैं। तो आज के वीडियो में कवर करने वाले हैं ये सब कुछ और साथ ही जानेंगे बहुत कुछ। तो बने रहिए हमारे साथ वीडियो के आखिरी तक। तो आइए वीडियो को सीधे स्टार्ट करते हैं और स्टार्ट करते हैं कि Scaffolding का निर्माण कैसे किया जाता है। देखिए, किसी भी Scaffolding का निर्माण करने से पहले हमको सबसे पहले ग्राउंड का कंडीशन चेक करना होता है, यानी कि जहाँ पे भी Scaffolding बनाना है वहाँ पे ग्राउंड का लेवल अच्छे तरीके से मेंटेन कर लेना है। देन आफ्टर अब हमको सबसे पहले वहाँ पे सोल प्लेट का यूज करना है और सोल प्लेट के ऊपर बेस प्लेट का यूज करना है। सोल प्लेट और बेस प्लेट का काम क्या होता है कि जो भी हमारा Scaffolding है उसका जो वेट है, जो भार होता है ना, उसको डिस्ट्रीब्यूट करता है। तो हमने सोल प्लेट और बेस प्लेट का यूज किया। देन आफ्टर अब हमको यहाँ पे Scaffolding ट्यूब को यूज करने का है, यानी कि जो हमारा पोस्ट होता है जिसको अलाइनमेंट भी बोला जाता है। तो हमने यहाँ पे वर्टिकल हमारा पोस्ट जो है खड़ा किया, चारों कोने पे देखिए यहाँ पे मैंने कैसे कैसे खड़ा किया, ठीक है। अब ये जो हमारा Scaffolding ट्यूब जो वर्टिकल है इसको सिक्योर करने के लिए सबसे पहले अब हमको नीचे में क्या करना होता है, यहाँ पे किकर लिफ्ट का यूज करते हैं। किकर लिफ्ट क्या होता है, इसका काम क्या होता है, जो हमारा Scaffolding का जो बेस है ना उसको सिक्योर करता है। देखिए हमने यहाँ पे इसको यूज किया, ठीक है। इसका एक कंडीशन होता है, ये जो होता है ग्राउंड से 150 mm की हाइट पर हम इसको बनाते हैं। तो हमने यहाँ पे मान लीजिए ये हमारा जो हाइट है 150 mm है, तो हमने यहाँ पे इसको बना लिया, किकर लिफ्ट बन गया। अब इसके ऊपर जो होता है, अब हमको इसके ऊपर हमको आगे बढ़ना है ना भाई, हमको हाइट पे ज्यादा हाइट तक काम करने जाना है। तो अब हम डालेंगे यहाँ पे फर्स्ट लिफ्ट। ये जो फर्स्ट लिफ्ट जो होता है 2.1 मीटर से लेकर 2.7 मीटर के बीच में हम डाल सकते हैं। और ये जो डिस्टेंस होता है किकर लिफ्ट होता है, वहां से इस डिस्टेंस को हम लोग तय करते हैं। तो अब देखिए यहाँ से अब हम ऊपर की तरफ चलेंगे 2.1 मीटर से लेके 2.7 मीटर के बीच में, मान लीजिए जो भी होगा, ठीक है। हमने यहाँ पे फर्स्ट लिफ्ट डाला, तो अब फर्स्ट लिफ्ट डाला तो फिर क्या करेंगे, अब हम यहाँ पे यूज करेंगे वही इसका फोल्डिंग ट्यूब को लेंथ में भी डालेंगे और विड्थ में भी डालेंगे। अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, लेडजर क्या होता है, ट्रांजम क्या होता है। जब भी जो हमारा Scaffolding जो ट्यूब है अगर बे लेंथ को निर्धारित करता है, यानी कि देखिए यहाँ से बे लेंथ क्या होता है, इस ट्यूब से लेके इस ट्यूब के बीच की दूरी को बे लेंथ बोलते हैं। और बे विड्थ क्या होता है, इस ट्यूब से लेके इस ट्यूब तक, ध्यान दीजिए यहाँ पे, यहाँ से लेके यहाँ तक, इसको बे विड्थ बोलते हैं। यानी कि अगर जो लंबाई है उसको लेंथ बोलेंगे, जो चौड़ाई है उसको विड्थ बोलेंगे। कंफर्म। अब देखिए जो हमारा बे लेंथ होता है उसको लेडजर बोलते हैं, जो हमारा बे विड्थ होता है उसको ट्रांजम बोलते हैं। क्लियर, बे लेंथ को लेडजर और बे विड्थ को ट्रांजम। ओके, अब देखिए हमने यहाँ पे फर्स्ट लिफ्ट डाल दिया। अब फर्स्ट लिफ्ट के ऊपर अगर जब भी हमको जाने का है तो नेक्स्ट एवरी जो लिफ्ट होता है 1.8 मीटर हाइट पे हम यहाँ पे लगाते जाएंगे कंटिन्यू, जितना हाइट तक हमको लेने का है इसका फोल्डिंग। सपोर्ट डेट मान लीजिए हमने 1.8 के हिसाब से यहाँ तक 2-3 फ्लोर बना लिया। ओके, अब हम क्या करेंगे, हमारा scaffolding यहाँ तक तो बन गया। इसके बाद हमको काम करने के लिए प्लेटफार्म चाहिए। तो प्लेटफार्म के लिए हमको क्या करना होगा, प्लैंक चाहिए। तो हमने यहाँ पे प्लैंक डाल दिया। देखिए इससे पहले हमको यहाँ पे क्रॉस ब्रेसिंग भी यूज करना होता है कि ताकि हमारा जो scaffolding है उसको हम सिक्योर करते रहें, मतलब उससे हमारे scaffolding में स्टेबिलिटी आती है। अब देखिए हमने क्रॉस ब्रेसिंग भी डाल दिया, अब प्लैंक भी डाल दिया। अब एक बात यहाँ पे थोड़ा ध्यान दीजिए, ये जो प्लैंक जो होता है ना ट्रांजम के ऊपर में रखते हैं, यानी कि पहले हम लोग लेडजर डालते हैं, देन आफ्टर उसके ऊपर ट्रांजम डालते हैं। अब ट्रांजम के ऊपर में हम इसको प्लैंक को डालेंगे। अब प्लैंक डाल दिया, प्लैंक को सिक्योर करना पड़ेगा ना, तो प्लैंक को सिक्योर करने के लिए पुटलॉक कपलर का यूज करते हैं। अब एक और चीज यहाँ पर नोटिस करिएगा, जब भी हम किसी भी लेडजर या ट्रांजम को जोड़ते हैं, यानी कि कोई भी पाइप जो वर्टिकल दिशा में अगर हम ले जा रहे हैं किसी scaffolding ट्यूब से, तो उसके लिए हम राइट एंगल कपलर का यूज करते हैं। तो राइट एंगल कपलर यहाँ पे होगा, यहाँ पे होगा, यहाँ पे होगा। तो इन जितने भी 90 डिग्री आप देख रहे हैं वहाँ पे राइट एंगल कपलर होगा। राइट एंगल कपलर का मतलब ये हो गया 90 डिग्री, तो फिक्स होता है, उसको फिक्स कपलर भी बोला जाता है। अब देखिए ये जो क्रॉस ब्रेसिंग है यहाँ पे हम स्विवेल कपलर का यूज करते हैं और scaffolding का जो प्लैंक होता है उसको सिक्योर करने के लिए पुटलॉक कपलर का यूज करते हैं। ओके, देखिए ऑलरेडी मैंने एक क्लैंप के बारे में एक वीडियो बनाया है, कौन सा क्लैंप का यूज कहाँ पे करते हैं और एक एक क्लैंप की कैपेसिटी क्या होती है वो भी मैंने वहाँ पे डिस्कस किया है। आप चाहें तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, देख सकते हैं। अब देखिए हमने यहाँ पे प्लैंक डाल दिया, अब हमारा जो आदमी है उस पर जाके काम कर सकता है, लेकिन वो आदमी गिरे ना, इसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा, हमको यहाँ पे रेलिंग सिस्टम का यूज करना पड़ेगा। तो रेलिंग सिस्टम में क्या क्या आता है, टोबोर्ड आता है, मिड रेल आता है, हैंड रेल आता है। तो देखिए हमने तीनों का यहाँ पे इंस्टॉलेशन कर दिया। अब जो हमारा प्लेटफार्म है चारों तरफ से सिक्योर हो गया। ओके, अब ये जब प्लेटफार्म सिक्योर हो गया तो भाई अब हमको इसके ऊपर जाने का है, हम तो उड़ के जाएंगे नहीं। तो यहाँ पे अब हमको मांगता है यहाँ पे लैडर। देखिए यहाँ से यहाँ तक मैंने एक लैडर डाल दिया। लैडर को मिनिमम दो जगह पे इसको सिक्योर करना होता है। जैसे जैसे हम scaffolding का निर्माण करते जाते हैं, हाइट पे जाते हैं, तो जब हम लैडर से ऊपर चढ़ गए, कुछ हाइट तक चढ़ने के बाद अब हमको वहाँ पे एक प्लेटफार्म देना होता है। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए हमने सिक्स मीटर चढ़ा, फिर एक प्लेटफार्म दिया, फिर सिक्स मीटर चढ़ा, फिर एक प्लेटफार्म दिया। तो ऐसे कर करके लैडर का इंस्टॉलेशन किया जाना चाहिए। ओके, अब देखिए यहाँ पे ये जो लैडर होता है 300 बाई 300 का होता है। ये जो लैडर है ना इसको बोलते हैं रंग। इसकी जो कैपेसिटी होती है 225 से 235 केजी तक होती है। ठीक है, अब देखिए लैडर को सिक्योर किया, मिनिमम दो जगह पे सिक्योर किया। एक और बात यहाँ पे देखिए, ये जो पाइप हम scaffolding का यूज करते हैं, यहाँ से जो हम पाइप को बाहर जो निकालते हैं ना, इसको बोलते हैं प्रोजेक्शन। इसकी जो हाइट होती है मिनिमम 50 एम एम होनी चाहिए और मैक्सिमम हम इसको 150 तक निकाल सकते हैं, इससे ज्यादा नहीं। तो इसको क्या बोलते हैं, प्रोजेक्शन। अब देखिए ये जो पाइप हमने यहाँ पे मान लीजिए इधर से भी आया, इधर से भी आया, चारों तरफ से पाइप आया, एक जगह इकट्ठा हुआ है, इस पॉइंट को बोलते हैं नोड पॉइंट। क्या बोलते हैं, नोड पॉइंट। ये नोड पॉइंट का एरिया होता है 300 सौ एम एम का एक दायरा होता है, इसके अंदर ही ये सारा पाइप्स आना चाहिए। ठीक है, तो जब भी हम इसका फोल्डिंग निर्माण करते हैं, ऐसा नहीं कि कहीं भी कोई भी पाइप लाके जोड़ दिए। कोई भी पाइप जब नोड पॉइंट के अंदर आता है तो वो जो होता है इसका फोल्डिंग प्रोसीजर को फॉलो कर रहा है, यानी कि 300 mm के रेंज में आना चाहिए। ओके, अब देखिए हमने यहाँ पे scaffolding पे चढ़ने के लिए यहाँ पे एक ना हमने लैडर डाला था, लैडर डाला, लैडर से हमने ऊपर गया, ऊपर गया यहाँ पे, तो यहाँ पे होता है स्विंग गेट, एक सेफ्टी पर्पज से यूज किया जाता है ताकि आदमी ऊपर से नीचे गिरे ना। स्विंग गेट क्या होता है कि जब हम लैडर के थ्रू scaffolding पे चढ़े, हमने एंट्री किया और उस गेट को खोला, अंदर गया और फिर उसको बंद कर दिया और अपना काम किया आराम से। एक और बात आइए जानते हैं, ये जो scaffolding का जो ट्यूब होता है, मान लीजिए एक तो scaffolding का ट्यूब मैक्सिमम सिक्स मीटर हाइट का आता है, इसकी वेट होती है लगभग ट्वेंटी के जी। अब देखिए ये जो scaffolding ट्यूब है, अगर हमको इसको मान लीजिए छः मीटर का है तो हमको बारह मीटर तक जाना क्या है, तो हम क्या करेंगे, तो इसको जोड़ना होता है। तो एक scaffolding ट्यूब को कैसे जोड़ते हैं, इसके दो मेथड होते हैं। हम चाहें तो इसको बॉक्स क्लैंप के थ्रू जोड़ सकते हैं या फिर डायरेक्टली पाइप टू पाइप भी कनेक्शन जोड़ा जाता है। तो पाइप टू पाइप कैसे जोड़ते हैं, हमने एक पाइप और दूसरे पाइप के बीच में मिनिमम थ्री क्लैंप्स डाला जाता है। एज पर प्रोसीजर के हिसाब से मिनिमम थ्री क्लैंप्स यहाँ पे रिक्वायर्ड होते हैं। और दूसरा जो होता है बॉक्स क्लैंप, जब भी हम बॉक्स क्लैंप का यूज करते हैं तो यहाँ पे एक स्लाइंस का यूज करते हैं। स्लाइंस क्या होता है, एक पाइप होता है, दोनों पाइप के बीच में, यानी जहाँ पे हमने बॉक्स क्लैंप का यूज किया है ना, वो सेंटर में आ जाएगा और ये जो scaffolding का छोटा वाला जो ट्यूब है दोनों पाइप से कनेक्ट करके यहाँ पे हम स्विवेल क्लैंप के थ्रू इसको कनेक्ट कर देते हैं। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, स्विवेल कपलर के थ्रू दोनों साइड से एक एक क्लैंप डाल के इसको जोड़ देते हैं। तो इसको स्लाइंस बोलते हैं इस ट्यूब को, और इस प्रकार से इसको जोड़ा जाता है। और सेकंड में क्या होता है कि डायरेक्ट पाइप टू पाइप भी क्लैंपिंग किया जाता है। तो इस प्रकार से एक ट्यूब से दूसरे ट्यूब को जोड़ा जाता है। ओके, एक और पॉइंट यहाँ पे ध्यान दीजिए, जब हम scaffolding का निर्माण कर रहे थे तो यहाँ से यहाँ तक की दूरी 2.1 मीटर है या फिर यहाँ से यहाँ तक 1.8 मीटर है। तो ये जो गैप है, तो कोई भी स्कैफोल्डर इतना डिस्टेंस एक ही बार चढ़ नहीं सकता है, इसलिए वो बीच में क्या करता है लोग कि टी के यूज करता है। एक scaffolding ट्यूब होता है, बीच में कहीं भी उसको लगा के वहां पे क्लैंपिंग करके इसके थ्रू व्यक्ति जो है ऊपर की तरफ चढ़ता है। और दूसरी चीज, ये जो हमने प्लैंक डाला है, दो प्लैंक के बीच की जो गैप होती है मैक्सिमम वन इंच से ज्यादा नहीं होना चाहिए। तो ये सारे क्राइटेरिया थे एक scaffolding का निर्माण करने में। आई होप कि ये वीडियो आपके लिए यूजफुल था। तो कैसा रहा यह वीडियो कमेंट बॉक्स में अवश्य बताएं, और साथ ही अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो। तो दोस्तों मिलते हैं हम आपसे अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।